हेलो, मैं अखिलेश द्विवेदी और ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि अभी जो है कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसको थोड़ा सा बताना हमने ज़रूरी समझा और कुछ हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो और कुछ जो व्यूअर्स हैं उन्होंने पूछा कि सर इसमें क्या किया जाए। तो उसी सीरीज़ में आगे इसमें भी बता रहे हैं। आजकल एक कंट्रोवर्सी बहुत तगड़ी चल रही है इंटरनेट पे और वो या कॉन्फ्लिक्ट आप कह लीजिए, वो चल रहा है संदीप माहेश्वरी जी और विवेक बिंद्रा जी के बीच में। अब इसमें हम वो नहीं जानना चाहते कि मतलब कंट्रोवर्सी क्यों है, कैसे है और क्यों उसमें हुआ चीज़ें, क्या हुआ, किसने क्या कहा, उसमें नहीं जाना चाहते। हम सिर्फ कुछ बातों को जो इधर बीच हमने उसको एनालाइज किया और देखा, उसके बेस पे कुछ बताना चाह रहे हैं। बताना हम ये चाह रहे हैं कि साहब, जैसे इंडिया में क्या है कि लोगों ने बहुत सारे लोगों को बहुत ज़्यादा चीज़ें कर रख मतलब इम्पोर्टेंस दे रखी है, बहुत सारी चीज़ें उससे बहुत सारी उनकी एक्सपेक्टेशन शुरू हो गई हैं। लेकिन देखिए, हर आदमी की अपनी एक पर्सनल लाइफ होती है, अपना सिस्टम होता है। अब जैसे संदीप माहेश्वरी जी को हम भी बहुत मानते हैं और शुरुआत से आज से छः सात साल पहले उनको शुरू किया, फॉलो किया। इंटरनेट पे जो मोटिवेशन का उन्होंने शुरू किया और फ्री ऑफ कॉस्ट सबके लिए शुरू किया, वो मतलब बहुत ही अच्छी चीज़ है। बहुत सारे लोग उससे इंस्पायर हैं, हम भी बहुत इंस्पायर हैं बहुत सारी चीज़ों में और हमारे बहुत सारे स्टूडेंट्स भी उसमें बहुत ज़्यादा इंस्पायर हैं। हमने हमेशा क्लास में और जगहों पे इन लोगों, दोनों लोगों को कोट किया है हमेशा कि साहब ये लोग हैं, इन लोग इस हिसाब से अच्छा है। लेकिन इन लोग का आपस में कॉन्फ्लिक्ट होता है तो उसको देख करके बहुत सारे लोगों को बहुत सारी चीज़ें मतलब फील होती है कि ऐसे कैसे कॉन्फ्लिक्ट हो गया। या संदीप माहेश्वरी जी का शायद कोई कमेंट आया कि जिस पे उन्होंने कहा कि मैं कुछ समय तक डिप्रेशन में रहा, तो लोगों को ये लगता है कि नहीं साहब ये जो है ये पर्सन के साथ कभी ऐसा कुछ हो नहीं सकता। देखिए सीधी सी बात है, सभी लोग ह्यूमंस हैं, ह्यूमंस के पॉजिटिव नेगेटिव हमेशा होते हैं और हमेशा रहे हैं, शुरुआत से रहे हैं, चाहे किसी काल में देख लीजिए। और इसको तो जो हम लोग के मतलब सबके हिंदुओं के हम लोग के भगवान हैं सारे, तो उन लोगों ने सब सिद्ध उस, उसको भी खुद सिद्ध किया है, चाहे आ, मतलब कोई भी हो, उन्होंने सिद्ध किया कि साहब अगर मतलब मानव का रूप अगर हमने लिया है तो हमको वो सब पॉजिटिव नेगेटिव देखना पड़ेगा। तो इसी तरह से सब लोगों को इस बात को समझ के चलना चाहिए कि संदीप माहेश्वरी जी या विवेक बिंद्रा जी सभी लोग ह्यूमंस हैं और उनके सबके अपने अपनी सारी चीज़ें हैं, पॉजिटिव नेगेटिव सारी बात है। अब बात बची कंट्रोवर्सी की कि साहब किसी ने कोर्स ले लिया और बड़ा महंगा था या सस्ता था तो उस पर उन्होंने कुछ एडवाइस कर दिया। तो देखिए अब ये सब चीज़ों का मतलब उसको लेकर के कोई किसी एक आदमी को किसी भी चीज़ को पर्सनली नहीं लेना चाहिए। जब उन्होंने जनरल बात कही संदीप माहेश्वरी जी ने, उसको जनरल ही तरीके से लेना चाहिए कि आपने सीधे पर्सनली क्यों ले लिया, ठीक है। और ये चीज़ जो है बहुत सारे भाई बहुत सारे लोग कोर्स होते हैं। अब अगर आप कुछ भी देखिए तो तुरंत आएगा कि कुछ भी यूट्यूब पे सर्च करिए तो हमेशा एडवर्टीज़मेंट के फॉर्म में वो आता है, आप वेबिनार अटेंड करिए। हमने भी बहुत सारे वेबिनार अटेंड किए, उसके बाद वो तुरंत अपना पैक मतलब वो अपना कोर्स बेचना शुरू कर देते हैं। हमने तो बहुत सारी चीज़ें देखी, बहुत सारे वेबिनार अटेंड किए, कुछ में जो थोड़ा बहुत पैसा लगा उसको दे करके भी देखा, उसके बाद उन्होंने अपने महँगे कोर्स बेचना शुरू किया। अगर हमारा समझ में आया तो हम लें, नहीं समझ में आया तो नहीं लें। अगर गड़बड़ होती है तो फिर उसके लिए बहुत सारे और रेमडीज़ हैं जिसको आप अपना सकते हो। उसमें पर्सनली लेने की कुछ ऐसी बात नहीं थी, लेकिन अब ये कॉन्फ्लिक्ट हो गया है तो चीज़ें थोड़ा सा गड़बड़। अच्छा, एक और बात हमको समझ में जो आई अभी तक के मेरे अनुभव के हिसाब से, भारत में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ये तो खैर मतलब अपना motivational speaker हैं, ये सारे लोग अच्छा काम कर रहे हैं, इन लोगों की सारी चीज़ें। लेकिन भारत में हमने देखा है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बहुत सारे ऐसे ए, मतलब ए, लोगों के मतलब इन्फ्लुएंस में आ जाते हैं कि जो उनका लगता है कि काम सारा वही कर देंगे। देखिए, मेरा सिर्फ एक मतलब जो मेरा एक नोटिंग है उसमें सीधी सी चीज़ है कि आप मेन चीज़ों पे जाइए। अगर आप भगवान को मान रहे हैं तो सिर्फ भगवान ही को अच्छे से मानिए, फिर किसी व्यक्ति की बहुत ज़्यादा आप मतलब उसमें सोचिए कि वो व्यक्ति ही एकदम हो जाएगा अभी आज की डेट के हिसाब से, तो उस वो थोड़ा सा समझ के आपको काम करना पड़ेगा, पहली बात। दूसरी बात ये कि अगर किसी टेक्निक पे चल रहे हैं, जैसे हम विपश्यना को मानते हैं, ठीक है, हमारे भी जो मतलब गुरु हैं सत्यनारायण गोयनका जी, जिनका अब देहांत हो गया, तो विपश्यना में जाते रहते हैं, वाइफ भी गई, हम भी जाते रहते हैं, तो हम उनको मानते हैं, ठीक है, अच्छी है, उन्होंने बहुत फैलाया, बहुत सारी चीज़ें की, महात्मा बुद्ध का ये पूरी विद्या दी हुई है, महात्मा बुद्ध को भी मानते हैं। लेकिन मेन चीज़ हमें टेक्निक पे ध्यान देना है कि क्या टेक्निक वो दे के गए हैं। सांस पे ध्यान लगाओ, ये चीज़ उस पे ध्यान देना, क्योंकि उसी से उनको भी हुआ है, उसी से हमको भी होगा। तो मेन हमको उस टेक्निक पे ध्यान देना चाहिए। तो जहाँ पे ये सारी चीज़ जो हमारे मतलब आ, मतलब जो महात्मा हैं उन लोगों ने दिया है, तो हमको उस टेक्निक पे ध्यान देना चाहिए, उस विद्या पे ध्यान देना चाहिए, वो हमको हमारे लिए फलित होगी। तो मेरा ये कहना है कि बस इस पे आप ज़्यादा ध्यान दीजिए, ठीक है। और बाकी तो कंट्रोवर्सीज कोई भी अच्छी नहीं रहती, ये भी हुआ, हमको इसका बहुत दुख है कि साहब ये ऐसे चीज़ें हैं और उस लेवल पे चीज़ें होने के बाद इस तरह से चीज़ें हो गई, वो काफ़ी अनफॉर्चुनेट है। और जल्दी से जल्दी इसका कुछ सोल्यूशन हो जाए और सारी चीज़ें ख़त्म हो जाएं, जिससे सभी लोगों का सहयोग मिलता रहे और जो लोग के साथ बहुत सारी चीज़ें जो लोग लगातार इंटरनेट पे देते रहें वो देते रहें, तो काफ़ी अच्छा रहेगा, ठीक है। इस विषय पे मुझको बस सिर्फ इतना ही कहना है। Okay, thank you.